अगर आपको कोई Facebook पर धमकी दे रहा है कि वो आपके प्राइवेट फोटो वीडियो को Facebook पर डाल देगा या उसने डाल दिए हैं या Facebook पर प्राइवेट करके उसने अपलोड किए हैं, तो आप उन्हें कैसे Delete करा सकते हैं। ये वाला वीडियो है ना Facebook पर या YouTube पर आपको देखने को बहुत कम मिलेगा। प्रूफ के साथ हमने अभी एक वीडियो एक मैडम का Delete कराया है। तो यहाँ पे देखिए, अगर आपका भी है और आपको पता है कि इस फेसबुक प्रोफाइल वाले बंदे ने प्राइवेट करके जो है मेरे फोटो या वीडियो डाल रखे हैं या उसने पब्लिक कर दिए हैं, तो आप उनको कैसे Delete करा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, आपको अपने मोबाइल से ये करना है। तो जैसे आप क्रोम ओपन करेंगे और आप यहाँ पे सर्च करेंगे ना report a privacy violation, तो आपको पहले ही वाले ऑप्शन पे ये मिलेगा report a privacy violation पे आपको क्लिक करना है। अब ये देखिए, ये फोटो वीडियो के लिए है और बच्चों के लिए है। अगर आपकी कोई और प्रॉब्लम है तो ये यहाँ पर काम नहीं करेगा, ये चीज आप याद रखिएगा। अभी हमें गूगल फॉर्म एक मैम ने हमें फिल कराया था, उनके हस्बैंड ने उनका एक प्राइवेट वीडियो जो है अपना अपने पास रख के, मतलब फेसबुक पे प्राइवेट अपलोड कर रखा था, जो कि उनको पता था, वो हमने Delete कराया। तो देखिए आपको ये फॉर्म इस तरीके से मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए, पहली चीज आपका फोटो है या वीडियो है तो वो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो जैसे मान लीजिए कि फोटो है, हमने फोटो पे क्लिक किया, उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको सेलेक्ट करना है कि प्रोफाइल पिक्चर या अदर फोटो। तो काफी लोगों के अदर फोटो होते हैं कि प्राइवेट फोटो है तो अदर ही होंगे। अब यहाँ पे अदर फोटो पे क्लिक करना है। अगर आपका फेसबुक का प्रोफाइल किसी ने इस्तेमाल किया है तो आप यहाँ पे प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक कर सकते हैं। अब यहाँ पे लेना है कि आप यूएस में रहते हैं बाहर रहते हैं, तो हम इंडिया में रहते हैं, तो हमने यहाँ पे क्लिक किया। अब यहाँ पे देखिए, ये एक और मेन चीज है, काफी लोगों को पता ही नहीं रहता है। उसको ये पता है कि किसी की सहेली ने उसका फेसबुक पर फोटो देखा था, लेकिन वो अकाउंट नहीं मिल रहा कि वो कहाँ था, तो उसके लिए तो यहाँ पे नो है। अगर आपके पास पता है आपको कि फेसबुक का अकाउंट कौन सा है जिसमें फोटो वीडियो अपलोड हुए हैं, तो आपको यस पे क्लिक करना है। अगर आप नो पे क्लिक करेंगे तो आपको पूरी जानकारी देनी पड़ेगी, आपको अपनी मेल आईडी भी देनी पड़ेगी। फेसबुक ये सारी चीजें बहुत प्राइवेट रखेगा और आपको फिर फेसबुक आपको ईमेल पे कांटेक्ट करेगा और वो फोटो जो है वो आपको मेल पे फेसबुक का देना पड़ेगा, फिर वो मैच करेंगे और फिर उस फोटो को Delete करेंगे। तो ये तरीका है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है, आपकी प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है कि माई प्राइवेसी है या आपके बच्चे की प्राइवेसी है। काफी पेरेंट्स लोग अपने बच्चों की रिपोर्ट करते हैं तो उनके लिए है। अगर आपकी खुद की है तो माई प्राइवेसी पे क्लिक करेंगे, अगर आपकी बच्चे की प्रॉब्लम है तो माई चिल्ड्स प्राइवेसी पे क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए, अब यहाँ पे देखिए जो यूआरएल है, जिस बंदे का यूआरएल है, जिसका फेसबुक का आईडी है, उनका यहाँ पे आपको आईडी लेना है और यहाँ पे आपको पेस्ट करना है। जिनका फेसबुक आईडी पे वो सब पड़ा हुआ है, आपका फोटो वीडियो जो पड़ा हुआ है, उस फेसबुक पेज या प्रोफाइल का आपको यूआरएल यहाँ पर पेस्ट करना है। उसके बाद आपको अपना नाम देना है, फिर आपको लास्ट नेम देना है। जैसे मेरा नाम बबलू राघव है तो बबलू और लास्ट नेम राघव। इसके बाद आपको ईमेल एड्रेस देना है। ईमेल एड्रेस देने के बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट कंट्री में इंडिया सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आप इंडिया सेलेक्ट करेंगे, ए भाई रुक जा, और इंडिया सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और आप सेंड पे क्लिक करेंगे। अब इसके बाद क्या होगा, आपको एक मेल आएगा, आपको मेल आएगा। पहले तो ये चेक करेंगे कि उस आईडी पे, उस आईडी पे कोई ऐसा फोटो वीडियो पड़ा तो नहीं है। अगर इनको नहीं मिलता है या इनको लगता है कि ये ऐसा नहीं है, आपकी प्राइवेसी के खिलाफ नहीं जा रहा है, तो ये आपको मेल करके जो है ना वो फोटो वीडियो मांगेंगे फेसबुक वाले, वो फोटो वीडियो फिर आपको देना पड़ेगा। साथ में ही वो आपका document, PAN card, driving licence ये सब मांग सकते हैं, पासपोर्ट, आधार कार्ड नहीं मांगेंगे, तो ये सब वो मांग सकते हैं। उसके बाद 100% वो फोटो वीडियो डिलीट कर दिया जाता है। अभी हमने एक वीडियो डिलीट कराया है और 4 दिन में वो डिलीट हो गया। उनके हस्बैंड ने जो है एक प्राइवेट वीडियो फेसबुक पर प्राइवेट करके डाल रखा था और उनकी मैडम इस चीज से ज्यादा उनसे मतलब डरती थी कि कहीं ये इसको पब्लिक ना कर दें, तो वो हमने रिपोर्ट किया और वो वीडियो डिलीट हो गया। तो इस तरीके से अगर आपका कोई फोटो प्राइवेट है या वीडियो है तो आप इस तरीके से रिपोर्ट करके डिलीट करा सकते हैं। आपसे विनती यही है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना और इस टाइप के काफी ऐसे वीडियो हैं जो कि आप लोगों को बहुत कम देखने को मिलेंगे, तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। अब हम ऐसे ही वीडियो आपको लगातार 10-15 दिन तक दे सकते हैं। तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और भाई फॉलो जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नमस्कार।